नमस्कार दर्शको अपनी संतान के खुशी दे चुकी हैं इसलिए हमने इस प्रोग्राम में इनको शामिल किया है कि आखिर कैसे कौन सा ट्रीटमेंट करवाएं कौन सा हम इलाज करवाएं कि अपनी जिंदगी में अपनी ऑलाद की खुशी लेकर आएं तो उस सब बाचीत के अब शुरुआत करते हैं सबसे पहली बात यही कि जो हमने ये अवेनिस शुरू किया है कई लोगों को इस प्रोग्राम के जरीए काफी अच्छी जानकारी मिली है आपके थूँ और मैं अभी जो हमारे पास ज़्यादा प्रशन आ रहे हैं वो यही आ रहे लेडिस के के जिन में ज़्यादा तर देखने को आता है कि उनकी ट्यूब्स बंद हो गई है तो ज़्यादा तर लेडिस यह जाना चाहती है कि क्या शुरुवाती दौर में दवाईयों के साथ ट्यूब्स को खोला जा सकता है या फिर सर्फ आपरेटी करवाना चाहिए देखो जो बांचपन की समस्या औरतों में आती है उनका प्रमुख कारण है ट्यूबों के समस्या जिसमें की ट्यूब बंद हो सकती है सबसे पहले तो यह देखा जाता है कि ट्यूब किस कारण से बंद है, हो सकता है कि जैसे नलो की ट्यूब क्लोसिज है, टीबी है नलो की, उसके कारण जो ट्यूब है वो बंद हो गई है, तो अगर ट्यूब बहुत जादा डैमेज हो गई है तो वो खुल नहीं सकती, तो मैं स पेशन्ट की एज ठीक है, तो सही टाइम पे वो ट्यूब खोली भी जा सकती है, आज कर कई टिकनीक से हैं, जिन से कोई ट्यूब खोली जा सकती है, उनमें से एक है स्टेरोस्कोपिक ट्यूबल कैनूलेशन, उसके जरीये हम ट्यूब खोल सकते हैं, उसमें कोई चीरा, कोई के ज़िरुरत नहीं हूती तो ट्यूब खोल लिशा सकती है पर जिन कपल में जिन लेडिश में ट्यूब्स हो गया या तूब में पाशक्य सुन कर लेने सानी चाहिए उससे जडी जो है की ट्यूब्स की समच्य का समधान हो सकता है जी बिलकुल और एक ऐसी समस्या को लेकर एक मेसेज हमारे तक आया है उशा कुमारी ने भेजा है हम इरपूर से इनकी एज 35 साल है इन्होंने लिखा है कि 10 साल हो चुगा है इनकी शादी को ट्यूब्स बंद है जिसकी वज़ा से अब तक उनकी जिन्दगी म उनकी उलाद नहीं हो सकी है इनकी जो है ट्यूब्स बंद है इनकी शादी को काफी समय हो गया है दस साल से जादा हो गए है तो इनको टेस्ट्यूब बेबी या उससे उपर की टेकनीक करानी चाहिए अब इस टेकनीक में क्या किया जाता है लेडी के पहले तो सबसे पहले बनाए जाते हैं और फिर तरही स्यूंड के जरिये जो है अंडे निकाले जाते जब यह निकाले जाते हैं तो टैस्ट में बेभी कई सथ्या जते बर्चट आइब ही मिलट है और प्र्च दाणी ऐसा है कि वो बार-बार नहीं आ सकते उनके लिए ये treatment कैसे फायदमन रह सकते हैं दिखो जो भी है कि एक निस संतान जोड़े को कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि अगर उनके husband आमी में है या बाहर काम कर रहे हैं या वो नहीं आ सकते तो वो संतान सुख की प्रापती नहीं कर सकते हैं ऐसी गलत धार ना है husband की जो है जुरूत एक ही बार होती है उसमें हम husband के शुक्रानों अगर वो नहीं आ सकते हैं मानलो वो आर्मी में कहीं और पोस्टेड है वाइव घर में है तो husband के जो शुक्रानों है वो freeze किये जा सकते हैं जिसको हम कहते है sperm freezing तो उसी दिन husband को ह husband आके अपने sperm freeze करा के जा सकते हैं और उनको बार बार आने की जुरूरत नहीं परती पर जो लेडी है फिर वो अपना इलाज करा सकती है जे बिलकुल और ये सब बाते हैं इस प्रोग्राम में शामिल करने का हमारा मकसद यह ही है कि कई बार देखा जाता है कि जो young couples होते हैं बे उलाज जोड़े हैं बांचपन की बिमारी से जूज रहे हैं लेकिन कहीं न कहीं सोचते हैं कि treatment की शुरुआत करवाएंगे लेकिन अभी थोड़ा काम कर ले पहले और कुछ दिन करते करते बहुत लंबा period वो ऐसे ही गवा देते हैं तो उन सब दर्शकों को उन सब young couples को उन सब बांचपन के शिकार नहीं संतान जोड़ों को मैं यही कहना चाहूंगी कि समय जो आपका बहुत कीमती है जल्द से जल्द माहिर सला लीजे और अच्छी जगा से अपना treatment जो है उसकी शुरुआत करवाईए आगे बढ़ूंगी मैं जो अगला सवाल मेरा यही है कि जो पूरिशों में देखा जाता है शुक्रानों की समस्या रहती है शुरू में अगर उनके शुक्रानों की गिंती अगर देखे टेस्ट करवाने के बाद थोड़ी लिमिट के नजदीक या कम है तो क्या दवाईओं के साथ उनका इलाज हो सकता है देखो जो पूरिश में पांचपन की समस्या है उसका सबसे प्रमुक कारण है शुक्रानों की कमी होना यह बिल्कुल ही निल शुक्रानों होना जो कि आज कल काफी जादा मात्रा में ऐसे पेशन्स देखे जा रहे हैं तो अगर शुक्रानों की मात्रा बिल्कुल कम है मैंने बहुत सारे पेशन्स ऐ वहोहितें तनोसी दवार G Fr और यवड्य नहीं से रखा लेने हैं ।वर sex, Lek 지금은 बहुत के लिवर लेक सकते दवार हैं। बहुत है हैं रखेंट हैं। मम कैसे संट थो अदम उसक्तिन को फो फो मट करते हैं। और बिलकुल्य हैं थो गयाぎ, यदिन को फोर लेद। मात्रा में तो ऐसे मरीज टेस्ट्यू बेवी से उपर की विदी का फायदा उठा सकते हैं जिसको हम इक सी विदी कहते हैं और आज की डेट में विज्ञान ने इतनी तरक्की कर लिया कि जिन आदमियों के निल शुक्रानू हैं बिल्कुल ही शुक्रानू ने वो भी अपनी सं तानसुक की प्राप्ती कर सकते हैं टीसा विदी आती है जिससे कि जो शुक्रानू है अंकोश से निकाले जाते हैं जहां शुक्रानू बनते हैं वहां से एक शुक्रानू निकालके एक अंडे के साथ मिलाके भ्रून तियार किया जाता है और जो लेडी है वो अपना ही कपल है अपना ही बेबी पा सकते हैं उनको adoption की कोई ज़रूद नहीं उनको semen जो है semen bank से लेने की भी ज़रूद नहीं तो यह जो टेकनीक से हैं इससे जो बेवलाद जोड़े हैं जिनके husband में निल शुकरानू है वो भी अपनी संतान सुख की प्राप्ति कर सकते हैं जे बिलकुल अगर मेडिकल साइंस इतनी तरक्की कर चुकी है तो हमें भी इसका जरूर फाइदा उठाना चाहिए जिन भे उलाद जोडों में देखने में आता है कि हजबन में कमी है शुकरानू बहुत कम है यहां बात करते हैं कि निल हो चुके हैं वो भी हताश मत होईए अभी भी आपकी जिन्दगी में एक उमीद जरूर है आप आगे बढ़िए माही डॉक्टर की सलाह के साथ अच्छा ट्रीटमेंट करवाईए निल शुकरानों वाले भी अपनी उलाद का सुख जरूर ले सकते हैं जरूर कहना चाहेंगे इस प्रोग्राम में हम के देसी दवाईयां देसी नुस्कों से जरूर बचिये उनको खाने से आपका कुछ अच्छा होने की बजाए कुछ बुरा भी हो सकता है उनके साइड एफेक्ट्स भी हो सकते हैं त्रीटमेंट करवाने से पहले अपने टेस्ट करवाईए अच्छी सला लेकर अच्छा इलाज समय पर जरूर करवाईए अगर बात करते हैं हम पुर्षों में बाजपन की तो मेंन बेसिक कारण क्या रहते हैं कि क्यों आखिर आजकल जो पुरिष है वो भी इनफर्टिलिटी का शिकार हो रहे हैं देखो जो बाजपन की समस्या पुर्षों में उसका प्रमुक कारण होता है शुक्रानों की समस्या तो यह कई कारण से हो सकती है जिनके तो बिल्कुल लिल शुक्रानों है हो सकता है उनको कोई नशे की आदत हो या हो सकता है कोई प्रॉब्लम ही ना हो जनम से ही हो कि उनको हो गया है कई बार जनम पे मंप्स हो जाते है बच्चों को छोटी उमर में तो उसके कारण भी जो है testis को नुक्सान मिल सकता है और भी कई कारण है जैसे जो शुक्रानों की मातरा कम होती है तेज तरह जरिंदगी, stress, smoking जिसको हम कहते हैं, alcohol, शराब का सेवर, सो यह जो सारी चीज़े हैं, यह जो है sperms की मातरा को effect करते हैं अब बात करते हैं, females की ऑरतों की, उनमें basic क्या-क्या reasons होते हैं जिससे की बांच्पन की शुरुआत हो जाती है दिखो सबसे प्रमुक कारण हमने एक डिसकस किया है, जिन लेडी में ट्यूबें बंध होती हैं, सो ऐसे केसे में यहां हम ट्यूब कोलते हैं, यहां पर टेस्ट्यूब बेबी, विदी से बेबी लिया जाता है, यहां फिर अगर किसी में अंडेदानी में मानलो रसॉली है यहां अंडानी बन रहा, तो वो देखा जाता है, यहां महावारी बंध हो गई है, यहां बच्चेदानी बहुत छोटी है, बच्चेदानी की तैक अमजोर है, बच्चेदानी में भी रसॉलिया हो सकती है, सो ऐसे यह कई कारण है, जिनके कारण बाज़पन की समस्थे और पर हर कारण का इलाज है अगर एक लेडी की बच्चेदानी में बच्चेदानी का साइस चोटा है या बच्चेदानी की तैख खराब हो गई है या उसकी माहवारी बंद हो गई है एक तो माहवारी आके बंद हो जाती है जल्दी उमर में या फिर की जिनकी एज बड़ी हो या जिन में premature menopause जिसको कहते है जल्दी बंद हो जाना तो वो भी cases में अवो प्रेगनेंसी ले सकते हैं patients एक donation एक तरीका है जिसमें अंडा जो है अंडा bank से लिया जाता है ब्रून तियार करके बच्चेदानी में रखा जाता है और बेबी लिया जाता है सो ऐसी ladies को जिनकी मावारी कम है बंद हो गई है या खराब हो गई है वो भी हताश नहीं होना चाहिए और जिन ladies में अगर बच्चेदानी की तै जो है कमजोर है किसी भी कारण कमजोर है आज कल नई टेक्नीक्स आ गई हैं जिससे हम तै को भी ठीक कर सकते हैं और दूसरे बात है कि जो most common cause आज कल देखा गया है कि बच्चेदानी में जो है रसॉलिया है तो लेडी को ऐसे लगता है कि अगर उसकी रसॉलिया है तो वो प्रेग्नेंसी में तकलीफ आ सकती है बिल्कुल प्रॉब्लम आ सकती है तो इसमें सबसे पहले देखा जाता है कि आज कल जुछ जुछ तो आज चल स्गर्टे रसॉलिया है अगर थायरे तो आज जो एक लेडी है वो अपना मां बनने का सुपना साका नहीं कर सकती तो थायरड का कितना रोल रहता है बांश्मेन की समस्या में देखो जिन लेडी को थायरड हो सकता है उनको पॉलिसिस्टिक ओवेरियन डिजीज हो मतलब कि उनका अंडा ठीक ना बने तो अगर थायरड जो मिमारी है वो अंट्रोल हो जाती है तो उस प्रेग्नेंसी में नहीं प्राब्लम करनी चाहिए और अगर एक लेडी को पॉलिसिस्टिक ओवेरियन डिजीज है जिसमें छोटी-छोटी पानी की रुसॉलिया बन जाती है तो ऐसे केसे में भी उनके अंडे बनाये जा सकते हैं स्पेशल मेडिसन जाती है टीके आती है जिसे के अंडा त्यार किया जाता है तो ऐसे लेडी को बिल्कुल हताश नहीं होना चाहिए जी बिल्कुल और आगे मैं एक मेसेज लेना चाहूंगी जो हमें एक सोलन से आया है जया शर्मा का इन्होंने लिखाए कि इनकी महावारी बंद हो चुकी है 35 साल इनकी उम्र है और शादी को भी 10-12 साल हो चुके है इसके साथ साथ इनकी हस्बंड में भी प्रॉब्लम है शुकरानू बहुत कम है पहले रिपोर्ट आई थी कम थे अगली रिपोर्ट में और भी कम हो गए तो इनको क्या करवाना चाहिए देखो में इनको सबसे बेस्ट टेक्नीक जो वेलिबल है उससे इनको प्रेगनेंसी जल्दिसे जल्दी ले लेनी चाहिए इनको टाइम बिल्कुल बेस्ट नहीं करना चाहिए जीजी बिल्कुल इसरागर को या को हम यहीं बात कर रहे हैं कि आपने जिन्दगी में अभी भी ऑलाद की खुशी नहीं है, उनको जागरुकता दीजिए, उनने एक उमीद दीजिए, कि वो अभी अपनी जिन्दगी में अपनी ऑलाद की खुशी लेकर आ सकते हैं, कई बार देखा जाते हैं, कि IVF ट्रीटमेंट शुरू करवाते हैं, एक बार फे की कर लिया, टेस्ट्यू बेबी टेकनीक से उपर की बहुत सारी टेकनीक्स आ गई हैं, जिससे की जो काम्याभी दर काफी बढ़ाया गया है, जो पहले 15-20% था, आज की डेट में 70% हो चुका है, बार बार यही कहना चाहते हूं कि नई टेकनीक्स हैं, जैसे एक्सी विदी है, इमसी विदी है, कासा है, लेजर हैचिंग है, एंब्रियो मॉनिटरिंग सिस्टम है, ब्लास्टो सिस्ट कल्चर है, इन सब टेकनीक से जो है, टेस्ट्यू बेबी का काम्याभी दर काफी बढ़ाया गया है, सो एक निस संतान जोडे को कभी हताश नहीं होना चाहिए, सा कि जो ब्रून है, वो बच्चेदानी में चिपक जाए, ब्रून को ब्लास्टो सिस लेवल तक ग्रो कराते हैं लेबाटरी में, फिर ट्रांसफर करते हैं, एंब्रियो मॉनिटरिंग के जरीए के देखा जाता है, कि जो कौन सा जो ब्रून है, सबसे बढ़िया बन रहा है, वो बच्चेदानी में ट्रांसफर किया जाता है, एंब्रियो फ्रीजिंग के जरीए, मान लो एक पेशिंट का अगर एक साइकल आईविया फेल हो गया है, अगर उसके एंब्रियो बच गया है, तो वो फ्रीज किये जाते हैं, वो फेंके नहीं जाते, सो उसके जरीए जो फाइनेंशियल स्ट्रेस है, पैसे का स्ट्रेस है, फिजिकल स्ट्रेस है, वो सारा कम हो जाता है, और बार बार लेडी को इंजेक्शन लगाने की जरुरत नहीं होती, सिरफ फ्रोजन ट्रांसफर होता है, जो बिलकुल पेइनलेस होता है.